सबसे पहले आप सभी साथियों, मित्रों को नमस्कार और बहुत बहुत आभार कि आज आप मुझे सुनने के लिए यहां आएं मैं जन सरोकार मंच टॉंग की भी बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने अपने इस मंच पर मुझे आने के लिए निमंदरन कि दिया आने आमंदरित किया मुझे और मैं खास कर देवेंदर जोशी जी की आभारी हूँ कि उन्होंने इस बाबत मुझे संपर्क किया और मुझे गुजारिस कि कि मैं आप अपनी कविताओं और कुछ कविताओं हम सब के बीच रखे तो इस प्यार कि मैं आभारी हूँ और आप सभी के भी आभारी हूँ आज रख्षा बंधन भी है तो इस सुनहरे अपसर पर मैं उनसे भी भाई बेनों को भी शुबकामनाय देती हूँ जो इस सब को मना रहे हैं और खास करके उन लोगों को भी एक गुजारिस है कि दुनिया में और एक रख्षक की भुमिका में हैं तो हम आदमी होने के नाते एक आदमी का दुसरे आदमी के पास खड़े रहे हमैसा उनकी रख्षा करे हमैसा एक रख्षक की भुमिका का निर्वाह करे तो दुनिया से जो भी बुराईयां हैं, दुनिया से जो भी कुछ मलिंताएं हैं, आदमी आदमी की जो मलिंताएं हैं वो खत्म होंगी, ये मेरा भरोशा है और मैं जानती हूँ भरोशा है, मैं आज अपनी बात शुरू कर रही हूँ, आज कविता पर मुकदमा के बहाने, तविता पर मुकदमा जो कावे संग्रह मेरा हाल ही में छपकर आया है उस पर कुछ बाते रखने को कही गई है तो पिछली रिकॉर्डिंग्स में जो कुछ भी चुसे अलग कुछ अपनी बाते इस संग्रह के जरिये रखूंगी और सबसे पहली बात तो यही कि जब कोई साहि साहित्य की कोई भी विधा हो कोई भी रचना हो जब वो आती है तो उसे उसका माध्यम मनुष्य होता है मनुष्य के लिए ही वो लिखा जाता है साहित्य का पुरा धाचा मनुष्य के द्वारा मनुष्य के लिए और मनुष्य द्वारा ही किये जा रहे इस वैवस्था की ज जड़िम शचनावब मेरे हैं तो मेरा यह संग्रह भी जो है इसी तरह आ आया और मैं मानती हूं पहली बात मेरे ही है कि हर आदमी का बर्टमान होता है जो आदम्में लिखल करशोний जेल रहा होता है धोग रहा होता है वह स那么 न साअथिन,avam में रच रहा होता यानि जो एक वेक्ति का बर्तमान है जो आज है वो कल उसका अतीत भी होगा और कल उसका भविश्य भी होगा यानि वो जो कुछ भी लिख रहा है उसके एक तार बर्तमान में जुड़े रहेंगे एक तार अतीत से जुड़े रहेंगे एक तार इतिहास से जुड़े रहेंगे और एक तार उन मिथक कथाओं से भी जुड़े रहेंगे जो हमारे आपके जरिये इन रचनाओं कई बार नेट की समस्या आ रही है बीच में कई बार लोग ये मानते हैं कि आदमी का बर्तमान नहीं होता है ना उसका वविश्य होता है ना उसका अतीत होता है अगर ऐसा जो लोग मानते हैं मानते रहें मानते रहेंगे आप उसका कुछ नहीं कर सकते हैं लेकिन जो बर्तमान मैंने देखा है हमेशा अतीत से जुड़ा मिला एक हिस्सा मुझे भविश्य से जुड़ा मिला एक हिस्सा मुझे मितक कथाओं से जुड़ा मिला बदलती रहेगी, कल मुन्य गुपता इतिहास हो जाएगी, कल मुन्य गुपता भविष्य भी हो जाएगी, यानि जो चीजे आज दर्ज हो रहे ही, उसका अतीत और भविष्य भी हमेशा बना रहेगा, यानि जैसे कि मैंने इस किताब में ही कुछ नामों को दर्ज किया है, चीत के इतिहास में था और वो भविस्य को देख रहा था बर्तमान को देख रहा था उसके पास उसकी अपनी दिरिस्टी थी भविस्य को बर्तमान को देखने की आज जो संजय है वो भी युद्धों के इतिहास को देख रहा है सारे मुलकों के इतिहास को देख रहा है और वो संजय वास्तों में जो आज का संजय है वो कल के संजय से अलग है कल जो संजय था उसके पास एक दिव विद्रिष्टी था जिसे हम दिव विद्रिष्टी नहीं कह सकते हैं वो एक चरित्र है आप उसे कह लिजिए आप कह सकते हैं कई बार ये प्रस ने मुझसे भी पूछा ग दिखाई दे रहा है उबास्तों में उस इतिहास के संजय का नाम धारन किये हुए है आज भी बरतमान में अपने कूद रिष्टी के कारण, अपने छल प्रपंच के कारण, अपने समय और समाज को एक गलत दिशा दे रहा है, धोखा दे रहा है, ब्रमित कर रहा है। इसे संजय को भी पहचाने जाने की जरूरत है, जो भी इतिहास का किसी भी नाम को वे जिस बिक्ती ने धारन किया है, उसे अपने नामों को भी सार्थिक किये जाने के बारे में सोचना चाहिए, यानि अपनी ही परचाई स्वें को धोका देने लगी हैं, ऐसे भी संजय हैं, ऐसे भी दामोदर हैं, ऐसे भी विद्यादर हैं, जो इतिहास में कुछ थे, बर्तमान में कुछ हैं, और भविष्य में भी कुछ और होंगे, तो यह जो बुनावट है, पूरे इस संग्रह की कथा की बहुत सारी बुनावटे हैं, उसकी एक बुनावट जो यह है, उसका कुल कि आप जो कुछ बर्दमान में होते हैं, उसका इतिहास भी होता है, उसका भविश्य भी होता है, अगर आप अपने नाम, जिस नाम को आप गढ़हन कर रहे हैं, अगर आपको उसका इतिहास, भुगोल, मिथक, कुछ भी पता नहीं हैं, तो आप अपने बारे में ही असल में कि आप हैं क्या, अपने भीतर की ही, की चीजों को आप नहीं जानते हैं, कि असल में आपके भीतर का जो आदमी है, वो जिस नाम को धारन कर रहा है, वो असल में उसका सभाव और चरीतर क्या है, दूसरी बात ये है, कि हर आदमी लड़ रहा है, एक संगर्ष किस्तिती उसके पास दुनिया में आया है तो चाहता है वो कुछ कर के जाए हम सभी आप जो भी इस दुनिया में सांस ले रहे हैं और खुद को मरा हुआ नहीं मानते हैं जिंदा मानते हैं एक बार दुशन्थ के अगर कविता आपको याद हो कि हब पिर परवस्य कविता में एक लाइन वह द तो हम एक लास होता है जिन्दा आदमी उक लास जो इस समाज में चुप रहते हैं एक होता है वो आदमी जो इस समाज में कुछ नहीं कर पाता है वो अपनी चुपपी के साथ जेता है लेकिन फिर भी वो अपने आपको कहीं न कहीं दर्ज कर रहा होता है आपको कहीं न कहीं अ वो कहीं न कहीं उस आधमी की गड़ा को अपनी भाषजा अपनी बोली अपनी जमान, अपनी संस्कुलती में वो पुरी दुनिया की बात कर रहा होता है तो मैंने भी इस किताब के बहाने, मैं इसमें कोई आदर्ष, नितिकता और मर्यादा की कोई बात नहीं कर रही हूँ, मैं बस जितने परस भी रहेगा, जितने दिन तक सासे लेगा, वो चाहता है कि वो भविश्य के गर्भ में अपने किये हुए को छोड़ जाए, अपना जो दुनिया में जो कुछ भी जो भी लेखक हैं, समाज करता हैं, जो आज से भी हैं, वो आखिर क्या करते हैं, उन्होंने भी तो यही किया हैं, जो हमारे हैं बड़ी बड़ी शक्षियते हुए, बड़े बड़े लोग हुए, उन्होंने क्या किया, उन्होंने भविश्य में अपनी गाथाएं चोड़ गई ताकि आने वाली पिडियां भी उन गाथाओं को याद रखे, उन किये गए कारियों को याद रखे, उनसे सीख ले सके, उनसे सबक लिखे सके. और जो गलतियां अतीत में, इतिहास में दोराएं, जो गलतियां की गई, वो गलतियां भविश्य में ना हो, एक सबक के तौप महनुभावों ने, बुद्धिजिवियों ने, अपनी एक सार्थक पहल, सार्थक हस्तक्चेप, सार्थक रचनात्मक परतिवाद, आप इसे जो क आदमी मेरा मानना है, हर आदमी अपने समय में संगरशील है, और वो चाहता है कि वो अपने समय को सार्थक बना, ऐसे में ही बुद्धिजिवियों की भूम, ने सीरे से देखने की जरूत है मैं, आज, ये के जिवियों के हवाले से, मैं हर उस आदमी की बात करी हूँ, जो अपने समय में जेल रहा है और चुपी की स्थिति में है, वो न बोल पाता है, न कह पाता है, न लिक पाता है, न लड़ पाता है, क्योंकि मुझे ये पता है, और आप लोग भी जानते हैं, मुझसे मेरी इस बात से साबका रखेंगे, कि जो भी गरीब आदमी है, शोशित हाशिय के आदमी है, उनकी कोई नहीं सुनता है, उन्हें चुपी का एक संसार होता है, और वो अपनी चुपी में ही सासे ले पाते हैं, और उनकी चुपी को वे लोग ही सुन पाते हैं, जो उन चुपी के शिकार होते हैं, यानि एक चुपी की बात वे ही सुन पाते हैं, ज अब आप ऐसे बुद्धि जीवी को क्या कहेंगे कि अफशरवाधी बुद्धि जीवी हैं सक्ति, सत्ता, पधलोवी बुद्धिजीवी और अफशरवाधी बुद्धि हैं और ऐसे समय में उनकी भुमिका आप पाएंगे कि वो नगड़े होती है जब एक आम आदमी के प्रसंग होता है बुद्धी जुवियों की चुपी हमें तो खलती है मुझे तो खलती है आपको खलती है या नहीं खलती है मैं कह नहीं सकते हूं लेकिन मुझे बहुत खली और मैं आज भी देखती हूं कि बुद्धी जीवी जो हर मामले में चुप रहे जाते हैं इतिहास उ निक रहे थे तब बुद्धी चीवी चीप रहें केवल भारत का मसला नहीं इंगलेंड का मसला है जहां बुद्धी जिवियों से बहुत अपक्छाएं की जाती है और हम बुद्धी जिवियों को वो तबका दे कर हमने रखा है जो इस समाज पर हम एक ज्यानी और असल माइने समाज के ही तैसी लोगों को रख कर देखते हैं यानि बुद्धी जिवियों की चुपी बड़ी खतरनाक है साहब और हम सभी को कहीं न कहीं हम सभी के मन में ये दर्द होगा मेरे मन में तो बहुत दर्द है लेकिन हम मैं जानती हूं दुनिया के बहुत से ऐसे लोग होंगे जिनके मन में भी ये बुद्धी जिवियों की चुपी उन्हें संसय के घेरे में उनके पूरे भूमिका और नजर आप एक आदमी को दोबुंद जहर दे के मार दे ये कम खतरनाक है वो तो मर जाएगा लेकिन आप एक आदमी को बुद्धी जिवियों के रहते हुए चुप कर रहे हैं और बुद्धी जी भी चुप क्यों रह जाते हैं थोड़े सी जो उनकी के प्रतिलोब है और उन समराज्य इलाकों में जो जातिवाद का एक चोला उड़े हुए हैं उस नाते भी वह नहीं बोलते हैं उस नाते भी वह चुप रह जाते हैं ताकि भविस्त में उनक समय में बुद्धी जीवियों की भुमिका को और हमें बुद्धी जीवियों के नजरियों को एक नए सीरे से देश में भी आप देखेंगे कि मैंने संग्रह में भी मेरी कुछ कविताएं बुद्धी जीवियों की भुमिका को लेकर कि एक सिर्शक ही मैंने रखा है मेरी गहरे नजरिये से इस बात को देखे जाने का समय और समाज में बुद्धि जिवीयों के क्या भूमिका है। और वो आपके चुप्पी के चुप्पी चाहते हैं तो ऐसे वुद्धी जीवी हमें अपने समाज में तो कत्त ही नहीं चाहिए क्योंकि ऐसे वुद्धी जीवी ना हमारे सिख्छन जगत के लिए सही है ना हमारे समाजिक जीवन के लिए सही है और ना हमारे जो भी स्थितिक सांस्कृतिक जो जीवन है उसके लिए सही है हमें गुद्धि जीव्यूक भुमिका को एक नए नजरिये से देखें कविता संग्रा को जब आप पढ़ना शुरू करेंगे तो मैंने तीन कविता है पहले रखने के बाद एक गंभीर पहले जो अपनी नजरिया था जो अपनी दिरिश्टी थी इन कविताओं में जो आई है उसके बाद एक जो है हलकी कविता है हलकी कविता नहीं लेकिन बेहत मारक और मार्मीक कविता है जैसे आप अगर कभी साउथ हिंडियन मुवी में कई बार आप देखते हैं कि कहानी शुरू करने से पहले डारेक्टर मार्फत वो एक गंभीर मुद्दे पर आता है मैंने भी इस कविता शंगरह को शुरू करने से पहले शुरू करने के बाद एक जगह पर एक मूसक और छचुंदर के नाम पाती एक शुर्षक नाम से एक कविता लिखी है जो आपको देखने में आपका एक मनुरंजन तो करेगी लेक क्या जा रहा है हम उसके बारे में कहें और उसी के साथ एक कविता साथ में चलती है सच में हैं दुनिया में हर उस आदमी को जो जहेल रहा है उसे किस बात पर हसना चाहिए उसे अपने प्रिफ दे रहे हैं उनकी हसी पर हसना चाहिए या फिर जो जहेल रहे हैं जिस चुप और छचुन्दर के नाम पाती के बार अपने संग्रह के अगली कविता मैं किस बात पर हसूं जो कि मेरा सवाल है उन बुद्धी जिवियों से भी आप चुप रह जाएए उनसे भी कहते हैं कि हसो और समय को भूल जाओ कल वो भेतर समय आएगा तो साहब मैं उस समय में जिस समय में रो रही होती हूँ तमाम लोग जिस समय में दुप जेल रहे होते हूँ मैं तो ऐसे समय में हस नहीं सकती हूँ और मुझे उन लोगों के बुद्धी पर भी आश्चर होता है जो ऐसे समय में मुझे चुप रहने के लिए और मुझे हसने के लिए प्रेरित करते हो। मैं तो हस नहीं सकती हूँ। यानि हाडी में भात एक पेट के लिए पकता है, एक हाडी में भात पेट भरने के लिए पकता है, एक हाडी में भात होता है पेट पर लादने के लिए पकता है। आप उनकी पेट पे लाद पारना चाहते हैं, आप उनकी जवानों पे लाद पारना चाहते हैं, आप उनकी सारी कर्तिवतों से अपने हाडी में भाद पका कर आप उसके साथ हो, मेरा ये संग्रह, उन लोगों के प्रतिवाद में हैं, जो ऐसे ही हाडी में भाद पका रहे हैं और मुझे लगता है कि ये संगरह सीफ मेरा नहीं है हर उस आदमी की जवाण में ये कह रहा है उम्रे की कोई भी ओधी हो, उम्रे की कोई भी इसमें सीमा नहीं है तेस दुनिया में कहीं भी उसका सिकार हो सकता है यानि अगर आप कई बार आप लोगों ने ये दावा किया कि ये किताब है आप करांती कर रही है लेकिन मुझे माफ की जियेगा कि इस किताब के बहाने मैं कोई करांती करने नहीं आई हूँ नहीं मैं कोई करांती करना चाहती हूँ और नहीं मेरा इंकलाब करने का कोई रहुंगी जो मेरी धारना बनेगी आदमी के परती समाज के परती बुद्ध जिबीयों के परती सब को मैं दर्ज करती रहुंगी मुझे बस मैं यही चाहती हूं कि मैं अब चुप नहीं रह सकती मेरे लग्ड़ी ने वो मेरी चुप्पी से बहुत घबराती है और वो चाहती है कि तुम डरो तो डरो लेकिन मैं अब नहीं डरूँगी तो ये मेरी, मेरा संगरा जो है, उन सारी लड़कियों के लिए, उन सारी वाओं के लिए उन सारी बच्चियों के लिए का वाज है जिसने देश दुनिया में हर जगा इसा गया है कूटा गया है और उन्हें खत्म कर देने की कोशिस पर घी है अगर कई बार मैं सोचती हूं कि और आज घर से आती, तो क्या मुझे सुना नहीं जाता, तब आपकी चुपी का कोई महने ही नहीं होता, तब आपकी ऐसे में आपकी चुपी का कोई सवाल ही नहीं होता, पूछते भाई कहिए कि क्या वात है, लेकिन जब ऐसी लड़की जब ऐसे जगह से आती है, और मेरी तरह तमाम लड़कियां जिने कोई नहीं सुनता है तो नहीं सुना है वो अपनी बात कहने के लिए कई बार कोशिश करती है लेकिन कोई उसको सुनने वाला नहीं होता है ऐसे में आपको अपनी भीतर की चुप्यों से खुद भी बात करनी होती है यह चुप्यां जो है चुप्यों के भी जार शक्स के भीतर चलती रहती है और लगतार चलती रहती है यह संग्रह एक तरह से चुप्यों का संग्रह है जो अपने ही भीतर बात है यह संग्रह उन लोगों का भी है जो अपने ही भीतर उन लोगों तक अपनी बात पहुचाने की कोशिश करते हैं जो देश दुनिया में कहीं न कहीं मेरी ही जैसे या मेरी जैसे तमाम हलातों के शिकार हैं तो ये चुप्या उनको भी कर्म से कम ताकत देंगी कि वो भी अपने समय को दर्ज करें मेरी मांग यह हैं दोस्तों मैंने समय को दर्ज करें क्योंकि जब जब आप दर्ज करेंगे आपके समय के बीच बीच में नेट शायर डिसकनेक्ट हो रहा है मैं माफी चाहूंगी इस रुकावट के लिए मेरा कहना है कि यह देश दुनिया में जहां कहीं भी जो काले चेहरे हैं जो हत्यारे चेहरे हैं जो खतरनाक चेहरे हैं आप अपने को दर्ज करेंगे तो वो आपसे भागेंगे यानि हमारे समय का भेडिया जो हमारे बीच है वो आपके लिखने से आपके बोलने से आपके अजात के आप लडाईयां देखें कि कैसे उन्होंने अपने समय में चुप्यों के साथ ही सारी जो पर बैठ कर लिखा पड़ी करके चुप चाप करके अपने कारिकरमों को अपनी योजनौव को अनजाम देते थे तो यह चुप्यों की करांती है चुप्यों से चुप्यों तक की यातरा है और अगर चुप करा दिया जाए तो भी फिर आप भी फिर लगतार आप बोलते रहीं कैसे भी बोले जरूरी है बोलना जैसे कि एक ब्रेल लिपी हमारे समय में ही develop हुई है विक्सित हुई है उनके लिए जो देख नहीं पाते हैं और ब्रेल लिपी के माध्यम से ही वो पूरी जानकारिया फिरो को देखे जिनको सुनाई नहीं देता है लेकिन जो बधिर होता है वो उनकी उनसे उन तक बात पहु यानि आप जिससे बोल रहे हैं जिससे कहना चाहते हैं वहां तक आप आपकी बाते पहुंच जाते हैं आप भले ही ना बोले लेकिन वहां तक आपकी खामोशियां आपकी चुपियां आपकी जो बाते हैं उन तक पहुंच जाती हैं यह चुपियों की आवाजे कहीं रुखती नहीं है वो भीतर ही भीतर बहुत दूर तक पहुंशती है जैसे कि आज आप सभी हमसे जुड़े हैं मेरी इस चुप्यों के संग्रह पर आप मुझे सुन रहे हैं मैं इसके लिए आपके भी आभारी हूँ एक जगा फिर मैंने इसमें आई है आगे भी एक बात मैंने की है कि हाडी में भात के बाद जो है पढ़े लिखे लोगों की जमाद मेरे इस संग्रह पर आप यह भी है कि यह एक सिक्षक कम्यूटी के खिलाप लिखी गई कुछ जो पूरे सिक्षक कम्यूटी को बदनाम करती है मैंने मेरा ऐसा कोई रादा नहीं रहा है नहीं कभी मैंने सिक्षकों के बुरुद कभी लिखा है लेकिन लोगों के चेहरे पर एक नकाब है वे सामने कुछ और है और भीतर कुछ और है उनको मैंने जरूर दर्ज किय और मुझे लगता है कि मेरे जैसे तंमाम लोग होंगे जो इसको इसके लिए मैंने पढ़े लिखे लोगों की जमाद पर भी बात की है को रे । गरे कागज पर हस्ताक्चर जो इतिहास से चले आरे आज तर आप अपने अपने समय में, अपने अपने समय के प्लेन कागश पर किये हस्ताक्षर का अलग-अलग संदर्वों में अर्थ निकालेंगे, कभी प्लेन कागश पर हस्ताक्षर इसलिए लिये जाते हैं, ताकि आपकी सारी जायदा धरप ली जाए, कभी एक कागश पर हस्ताक्षर इसलिए भी लिये जाते हैं कि आपके खिलाब एक बड़ी मुहीम आपको खत्म है आपको पुरी तरह से इस प्रिधवी से खत्म किया जा सके इस दुनिया से खत्म किया जा सके आपकी आइडेंटिटी को खत्म किया जा सकते तो मेरा मानना ये है कि आदमी कबरगाह तो नहीं है एक शि उसके परतिवाद के क्या तरीके हैं वो आदमी उसके तरीके खुद इजाद करेगा खुद अक्तियार गन जो उसके भीतर धड़क रहा एक दिल जो उसके लिए धड़क रहा है और जो चुप बैठें लोगों तक अपनी आवाजे पहुंचाएगा यानि पत्थर की आवाजे पत्थर पहचान लेता है जरने की आवाजे जरने पहचानते हैं पक्षियों की आवाजे पक्षि भी पहचान लेते हैं आदमियों की आवाजे आदमी भी पहचान लेता है जैसे ताकतवर समराज्य अधिकारी जब अपनी बात कहता है तो उसकी बात को जो ताकतवर समराज आज अधिकारी उस तक ठीक पहुँच जाती वैसे भी चुपी साधने की जो आब आजे हैं वो चुपी साधने वाले ठीक पहुच जाते हैं और इसलिए मैंने कहा कि जब आपने चुपियां भी नहीं सुनते हैं तो एक कविता मैंने इस पर भी बात किया है कि आओ थोड़ा- थोड़ा सुना रही हैं उसे आप सुने कम से कम ये महम मैटर करता है कि आप क्या सुन रहे हैं और किस से सुन रहे हैं और आप उस सुने हुए को कहीं कुछ चुपियों के बहाने या शब्दों के बहाने सुनाएंगे या नहीं सुनाएंगे फिर मैंने उसमें ये कविता भ नहीं भी कवी लिख रहे हैं और हम जानते हैं इस बात से आप सभी परिचित हैं कि दुनिया में जहादा कवियों ने लिखा, सबसे जादा कवियों ने गुना, यानि दुनिया में जहां जब भी बहुत कुछ लिखा गया कवियों के द्वारा लिखा गया बहुत कुछ गुना गया कवियों के द्वारा लिखा किया गया और बहुत कुछ जब बाचा गया तो कवियों के द्वारा बाचा गया लेकिन हम उन कवियों के पराले जो दूसरी और आदमी की हत्या भी करता है, कवीता की भी हत्या करता है, वो कवीता के भी हत्यारे हैं, आदमी के भी हत्यारे हैं, मैंने ऐसे कवियों के जुन्ड को भी अपनी इस कवीता में दर्ज किया है और कहा है कि हाँ, यह हमारे समय के शिकारी कवी है, यह हमारे समय के हत्यारे हैं, जो कविता की हत्या करना चाहते हैं तुम डरा नहीं पाओगे चाहे जितनी बार भी आओगे जितनी मजबूती के साथ आओगे अपनी कविताओं में खड़े आकर आओगे अपनी ताकत के साथ खड़े होकर आओगे अपनी पल्टन के साथ खड़े होकर आओगे तो भी ना तो मुझे डरा पाओगे ना मेरी चुपी को डरा पाओगे ना मेरी कविता को डरा पाओगे ये कविता संग्रह जो अब शुरू हुई है जो एक यातरा चुपियों की यातरा एक शुरू हुई है अब ये कभी थमेगी नहीं तो ये संग्रह कुल मिलाकर एक तरह तरह की दीन दुनिया की जो भी चीजें हैं उसको लेकर आई हैं इसके बीच में बहुत सारी कविताएं हैं जैसे दुरगा चली गई और वो है वो जो आखरी इशुवर था वो मुझसे रुक्षत बात फिर माली की चिंता बड़ी है इसको लेकर भी एक बड़ी बात कही गई है और छोटे छोटे शब्दों में और एक बात में ये इसमें भी कहना चाहूंगी कि कत्रा कत्रा जो लगु आपके भीतर जो जम कर कविता में उतरता है वो शाह समय बीत जाए सदियां बीत जाए वो कत्रा कत्रा लहुजो कविता की शक्ल में अब खड़ा हुआ है अब उसे डराने के लिए कोई भी शिकारी कभी आए उसे डरा नहीं पाएगा एक अंतिम बात इसमें मैं जोड़ना चाहूंगी पिलाओं पर भी बात की है जो देश दुनिया में उचे उचे पदों पर बैठी है देश दुनिया में अच्छे अच्छे ओहदेदार पदों पर शामिल है इस तरी मुक्ति की बात करती है इस तरी चेतना की बात करती है इस प्रुखदार हो कर भी पदों पर बैट कर भी कोई लड़की उसके जूते की नोक से बाहर निकल कर एक मजबुत सक्षियत के साथ, एक मजबुत पहचान के साथ, एक मजबुती आइडेंडिटी के साथ वो खड़ी हो सके, ऐसी भी महिलाएं हैं हमारे समाज में, जो चाहती है कि सारी दुनिया की जो इस्त्रिया है, वो उसके पैर के नीचे दबी, कुछली पड़ी रहें, ऐसे भी सिक्षक महिलाएं हैं, जुन्होंने अपने आगे ना किसी लड़की को एक कवित दिया, ना एक लेखिका के रूप में उभरने दिया, और सबसे बड़ी बात, एक उन्हें मौका मिला, तब तब उन्होंने कोशिश की कि उस लड़की की, बच्ची की, उसके भीतर की कभी मन को, उसके भीतर के साहित दिकार को, उसके भीतर की आदमी, आदमियत को पुरी तरह से खत्म किया जाए, लेकिन आप कई बार समभ नहीं हैं, तो इस दुन्या में उसको लेकर भी इनने कविता लिखी नाम से कि ऐसी भी महिला है जो मुक्ती के गीत गाती औरते सिरुषक से मैंने लिखा है इसमें आप वो देख सकते हैं अगली कविता है जी हां सिर्फ पांच के बहाने मैंने कि बड़ी बात नहीं कहूंग이 कि बड़ी बात है आप लोग हम से बहुत ऐसे हमारे बरिस्ट लोग जुड़े हैं, राजराम भादू सर जी एक एलास मनहर सर जी भी हमारे बीच हैं, अनिल पुसकर सर जी भी हमारे पुरी श्रिष्टी, जिन्दा है, जिसे पूरी स्रिष्टी का निर्मान है, जो हमारे भीतर वह पांस तत्व बसा हो, लेकिन यही पांच अगर बुरी शक्तियों के रूप में आपके आस पास खड़े हो जाएं, आपको गरहन करने के लिए आपके जीवन पर गरहन डालने के लिए तो यही जो अच्छी शक्तियां हमारे भीतर हैं हमारे भीतर बुरी शक्तियां भी हैं तो यही पांस तर तो अगर नेगेटिव एनर्जी के तो किस तरह से एक तरह से आप इसको आप कह सकते हैं कि इन्होंन में हत्यारों को बेनकाव किया है, साजिस करता को बेनकाव, उनको बेनकाव करने की कोशिश की है, मैंने किसी के खिलाप कोई ना तो आरोप लगाया, नहीं मेरा कोई आरोप बेक्तिगत्र, आक्षेप है किसी को भी लेकर, और नहीं मैंने किसी राग द्वेश से संचालित होक मेरे मन में कोई आकरोश है बस मैंने जीवन को समाज को दुनिया को अपने आस पास के लोगों को अपने जिस चसमे से देखा है अपने उसी चसमे से मैंने उसे यहां रखने की कोशिश की है और अंत में आप देखेंगे तो एक संग्रह में कविता पर मुकदमा संग्रह में ए पहली बार, सदियों से जो कबरे दफने हैं इतिहास में, मेरी गवाही में खड़े हैं इतिहास के दो पात्रे और धर्ण सास्तर की दो आखे, इसी तरह बहुत सारी कविताये हैं, जिनके जर्णे मैं, मैंने ये बताने की कोशिए, निया में समंदर भी हैं, नदिया भी हैं, म को बनाया है, हम जिनके अस्तित्तों को सलाम करते हैं, उसी के परलेल हमारे नाले भी हैं, महा नाले भी हैं, पर नाले भी हैं, जो इनहीं अस्तित्तों को नकार के समाज में अपने विकृतियों का एक अलग नाला बहाते हैं, यानि इसके जर्ये मैंने हाशिये और केंद्रे परीधी और केंद्रिया, अस्तित्तो और अस्मिता और आइडेंटिक, स्रीजन और बिध्वन्स की भी बाती की है यानि यही एक जिरह, यहाँ एक बहस आपको देखने को मिलेगा जो इस समय देश दुनिया में अलग-अलग जगों पर, अलग-अलग धंग से चल रहे है यानि नाले संस्कृती के खिलाप, जो यह नाला संस्कृती है, दुर्भावनाओं के यानि मनुष्य की भीतर की जो मलिंता है, जो एक नाले संस्कृती के रूप में बह रही है उसकी खिलाप एक बहस है, पूरी कविता परश के अंतिम खंडों में आप उसे उम्मीद है कि जरूर देखेंगे मुझे लगता है कि समय अपनी कुछ कविताएं जो है, रखनी चाहिए और आप लोगों ने इतने धहरे से कविता पर मेरी बात सुनी, मैं बहुत आभारी हूँ आप सभी की मैं कुछ कविताएं आप जब आप साब के समक्ष रखना चाहूंगी सबसे पहले मैं शुरू करती हूँ शुरू से शर्षक एक कविता है सुनो विद्याधर, तुम ब्रहम नहीं दानिशमंद समंदर में एक महकमे का माहीर दामोदर और संजे संग चौसर पर चाल खेली और विद्या के सागर को मैला किया असंखे पाप किये सेवा निब्रित होकर भी सोचता है कहीं तो दिवान पद कहीं तो महकमे में जगह मिले वह बसाना चाहता है वह बसाना चाहता है एक विद्याधर नगर होगा वह बसाना चाहता है एक नया नगर यह सवाई जै नगर नहीं, विद्याधर नगर होगा, मगर होगा, ऐसा होगा, विद्याधर नगर होगा, एक कुश्चन मारक है पहले भी एक चंद्र महल साथ मंजिला विद्याधर नहीं बनवाया था सिल्प शास्त्री मिल जैगड के परशिद किले की इमारत रखी हाँ हाँ ये सच है ये विद्याधर भी ब्रहमण है कौमी ब्रहमण बैदिक ब्रहमण नहीं कौमी ब्रहमण इस विद्याधर से कौन पूछे कि ब्रहम का अंड और पिंड कहा है इस विद्याधर से कौन पूछे कि इस ब्रहम का अंड़ का सागर है विद्या का सुनो विद्याधर सुनो विद्याधर ये विद्याधर ये ब्रहमनों का नगर नहीं इसे तुम पाप का नगर नहीं बना सकते इससे पहले की इतिहास में चुनवा दिये जाओ समरिद विद्या के सागर को छोड़ कहीं और चले जाओ छोड़ कहीं और चले जाओ अगली कविता का शुर्शक है मैं किस बात पर हसू मैं किस बात पर हसू तुमने मुझसे कहा हसो तुमने मुझसे कहा हसो मैं भी हसना चाहती हूँ तुमने मुझसे कहा हसो मैं भी हसना चाहती हूँ पर तै करो पर तै तो करो किस बात पर तै उस बात के लिए जब तुमने मेरी उंगुलियों को तोड़ कलम छीन ली थे या उस बात के लिए हसो जब सरे रह मेरी मुस्कान को निलाम कर बाजार बना डाला मुझे जब सरेगा मुझे निलाम कर मुझे बाजार बना डाला उस बात के लिए हसुम कहो किस बात के लिए हसुम जब मेरे पैर काट कर अपने समराज के तंग तर कर लिया उस बात के लिए हसुम जब मेरे आजाद पंख नोचने की साजी सरची थी या उस बात के लिए हसुन जब तुम मुझे आपाहिस बनाने की हर दाव चल रहे थे तुम ही कहो किस बात पर हसुन मैं किस बात पर हसुन मैं हसना चाहती हूँ सच में मैं हसना चाहती हूँ पर पहले यह तै तो करो किस बात पर हसु एक छोटी सी कविता है हाडी में भाद तभी पकता है आप सभी जानते हैं कि हाडी में चूला लाए जब कोई लकडी लाए जब कोई आग जलाए तब जाकर हाडी में भाद पकता है तो लेकिन अगर आग ना हो न तो हाडी का महत तो है ना आग का महत लकडी का महत तो है और ना भात का महत तो पकी नहीं सकता है भात तो आग जो है जिवन की बुन्यादी जरूरत है जब कोई चूलहा लाए कोई लकडी लाए कोई माचिस लाए और जब कोई चूलहा लाए, कोई लक्री लाए और कोई माचिस लाए और कोई जब आग लगाए तब जाके हाडी में भाद पकता है एक कविता इसी संग्रह से कोरे कागज पर हस्ताप चर मैंने बेदो को खंगाला कोरे कागज पर हस्ताप चर नहीं मिले मैंने उपनिशदों को खंगाला कोरे कागजों पर हस्ताप चर नहीं मिले मैंने दुनिया की सारी पवित्र किताबे खंगाली कोरे कागजों पर हस्ताक्षर नहीं मिले मैंने राज घराने की पांडूलिप्या खंगाली कोरे कागजों पर हस्ताक्षर नहीं मिले मैंने भासे खंगाले निहां तक की लोग कथाएं खंगाली कोरे कागजों पर हस्ताक्षर नहीं मिले दुनिया के सबसे कुरूर बादसाहों की नजीरे खंगाली अनुवाद खंगाले कोरे कागज पर हस्ताक्षर नहीं मिले आश्चर ये तब हुआ जब ज्ञान के समंदर में बैठे किसी विदूशक ने मासूम और बेकसूर हाथों से कागजों पर हस्ताक्षर करवाए इतिहास बदलती आ रही हैं वे इवारते जो रिचाओं में नहीं तुमने लिखी है मगर भुलावे में लिए कारगर होंगे जरा ये तो बताओ किसी मासूम ने गर पूछ लिया कि हस्ताक्षर क्या जबाब दोगे तो क्या जबाब दोगे ग्यान के समंदर का इतिहास क्या तुम्हारे इस गुनहा से तुम्हें बरी करेगा क्या बरी करेगा सोचिए आप लोगी क्या ग्यान के समंदर का इतिहास क्या बरी करना चाहिए ऐसे लोगों को अल्दी कविता चुप्पी साध्य रखना मैंने एक पौधा रोपा मैंने एक पौधा रोपा खाद पानी से सीचा साथ ही उसके कानों में मंत्र पढ़ा चुप्पी साध्य रखना चुप्पी साधे रखना पौधा पेड़ की शकल में निकल आया अचमभा ये हुआ कि सारी टहन्यों की शाखों में एक एक पत्ते पर लिखा था चुप्पी साधे रखना जैसे जैसे पत्ते घनियाने लगें तहनिया जुकती गई और एक दिन तहनियों साखाओं ने शुरू किया गिराना जिस पर लिखा था चुप्पी साधे रखना एक मैं अंतिम सिरीज में से एक कविता आप सबको सुनाना चाहूंगी अदाल्तों के इतिहास में पहली बार कविता पर मुकदमा सिरीज की अंतिम कविता से एक कविता है अदाल्तों के इतिहास में पहली बार किजिए सारी दुनिया के संजय को इकठा किजिए जिवित और मिरित दोनों संजय को बुलाएं कि वे कोट में हाजीर हो वे कोट में हाजीर हो सुना कि इतिहास में जिनकी कबरे दफन है संजय, विद्याधर और दामोदर सुना कि इतिहास में जिनकी कबरे दफन है संजय, विद्याधर और दामोदर वो निकल आए हैं वो निकल आए हैं बाहर उन कविताओं को खोजने इतिहास में लिखी गई थी इनी नामों से और बरतमान में भी लिख रहे हैं यहां तक कि वे उन कवियों को भी खोज रहे हैं जो भविष्य के गर्भ में भी लिख रहे हैं इन नामों पर कविताएं एक सादे सुफेद कागज पर मासुमों से हस्ताक्षर करवाते हुए वे पेश होना चाहते हैं गुप्त समराज्य के दर्बार में जहां साबित कर सके कि इतिहास से भविस्य तक जो करें नदियों में बह रही हैं बे परवाह बे सुध गुमनाम लासें पहले खोज कर लाओ पहले खोज कर लाओ वे सारे कबरिस्तान जिनमें तुम्हारे नाम की लासे छिपाई गई हैं और वो नदियां जिनमें तुम्हारी लासे बहाई गई ह किसी अदालत में इतिहास में ये पहली बार होगा इतिहास बीच में नेट डिसकनेक्ट हो गई थी किसी अदालत में इतिहास में ये पहली बार होगा कि अदालतों में पेश किये जाएंगे मुर्दा अद्मियों की जिन्दाला लिखा है दामोदर, विद्याधर और संजय अगर ऐसा होगा तो मैं उस शक्स से पूछना चाहती हूँ उन लोथो उन लासों से जो हजारों लाखों साल पहले सदियों की गर्त में कबरों से बाहर निकलने को बिवश किये जा रहे हैं एक ऐसा केस बिच बिच में नेट इसकनेक्ट हो रहा है एक ऐसा केस दर्ज हो जिसमें पूछा जाए हर कबरिस्तान में दफन इन ही नामों से कि वो बताएं उनका देश और काल और मैं इनसे भी पूछना चाहती हूँ जो अभी जिन्दा हैं कि तुम्हारा ये नाम सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा कैसे मैं पूछना चाहती हूँ कि तुम्हारा ये तुम्हारा कैसे इतिहास की नदी में इतिहास के कबरिस्तान में और इतिहास की गर्द में दबा दी गई सभेताओं के भीतर जहांक कर देखो इन नामों के अफशेश का कुछ तो पता मिलेगा नामों के अफ्षेश का कुछ तो पता मिलेगा एक छोटी सी कविता है मैं और मेरा समय आज का वक्त तुम्हारा है कल का यकीनन मेरा होगा कल का यकीनन मेरा होगा आज तुम अपनी जमी पे अपने निशान देते रहो कल तुम्हारी जमी पे मैं अपने निशान छोड़ जाऊंगी कल तुम्हारी जमी पे मैं अपने निशान छोड़ जाऊंगी एक कविता है वह लड़की देखना चाहती थी आसमान छूना चाहती थी सफेद बादलों के टुकडे उड़ना चाहती थी आसमान में बूंद की तरह आसमा से बरसना चाहती थी बूंद बूंद कर वह लड़की देखना चाहती थी आसमान हर दिन वह बालकनी से जहांकती आसमान कहती अपनी मा से आसमान में छोटे छोटे सफेद फूल किले हैं तुम दे जाओ मुझे वह हतेली फैलाए फूल ज़रने की बाठ जो हती एक हाथ उसकी हतेली की तरफ बढ़ता और एक हाथ उसकी हतेली की तरफ बढ़ता और उसकी हतेली पे अंगारे रख चला गया कविता मैं दुर्गा से सुनाना चाहती हूं कि दुर्गा अगर आपकी इजाज़त हो तो और सुनाया जाए या फिर देवेंद्र जी समय बहुत हो गया हो तो आप कहें क्या करें जनता की आवाज कविता से फिर मैं एक अंतीम कविता मैं पढ़कर छोटी सी कविता से अपनी बात खत्म करना चाहूंगी एक छोटी सी कविता है गर तुम जी सको मेरी बहुत पसंदिदा कविता है अपने फैसले के साथ जीना अपने फैसले के साथ जीना चांद होना है अपने फैसले के साथ जीना चांद होना है गर तुम जी सको चांद बनकर तो सारा आकाश तुम्हारा है मैं जन सरुकार मंच की बहुत आभारी हूँ या अपनी बात रखने का अपनी कवितायाँ सुनाने का और मैं उन सारे मित्रों की भी तहे दिल से आभारी हूँ जो आयें यहाँ लाइफ मुझे सुनने के लिए और अपना सहयोग और ये नेटवर्क की खराफ समस्या के वाउजुद आप बने रहें मुझे सुझा इस किताब के जो साजिदार रहें हैं और अपने दो शब्द मुझे आसिरवाद सुरुप दिया मैं आपकी भी तहदिल से हमेशा अभारी रहूंगी कि आपके शब्द मेरे साथ मेरा इतिहास बन गे हैं ये भविस्ते में भी जाएंगे और ये हमेशा मेरे साथ रहेंगे और साथ ही मैं आज के समय के युवा आलोचक कभी अनिल पुशकर जी की भी आभारी हूं जो इन कविताओं पर लगतार लिख रहे हैं एक गहरी समझ एक गहरी आलोशना और कविता को एक नए नजरिये से देखने की जो दृष्टी इन कविताओं के बहाने उनकी सामने यहीं अपने शब्द को मैं विराम देती हूं आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया